हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू वोचर प्लेनेट आज हम एक्स्प्लेंड करने वाले हैं एक कॉमेडी रोमेंटिक मूवी को जिसका नाम है रिस्की बिजनेस जिसे डारेक्ट या था पाउल ब्रिकमेन ने और बात करें इसके IMDb रेटिंग के बारे में जो है 6.8 आउट आफ 10 स्टार अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर करतीजिए बिना किसी देरी के एक्स्प्लेनेशन स्टार्ट करते हैं मूवी के स्टार्ट होते ही हम जोयल नाम के बंदे को देखते हैं वो अपने फ्रेंड के साथ हैंग आउट कर रहा था उसे जो अजीब सपने आते हैं इसके बारे में वो उन्हें बता रहा था कल रात मैं अपनी नेवर के बेबी सिटर के साथ था उस पर कोई भी बिलीब नहीं करता उसका फ्रेंड जिसका नाम माइल्स होता है वो उसे कहता है कल रात मैं बहुत ही डर गया था इस बज़े से मैं कुछ भी नहीं कर पाया माइल्स उसे एडवाइज देता है कभी कभी लाइफ में आपको केरफिरी रहना पड़ता है कुछ चीज़ों को लेकर बोलना पड़ता है जो होगा देखा जाएगा जोल के पेरेंट्स टाउन से बाहर जाने वाले थे माइल्स कहता है इस अपॉर्शनुटी को तुम जाने मत देना जोल के पेरेंट्स बहुत ही स्ट्रिक्ट थे वो कहते हैं जब हम बापस आए तब जैसा हम घर को छोड़ कर जा रहा है हमें बैसा ही मिलना चाहिए कुछ भी चीज़ों को हाथ मत लगाना उसके फादर का एक म्यूजिक सिस्टम था जिसे उन्हें जोल को छेड़ना अच्छा नहीं लगता था जब जोल के पैरेंट चले जाते हैं तब वो लाउड म्यूजिक में बहुत ही इंजॉय करता है अगले सीन में वो अपने फ्रेंट के साथ था तब उसे पता चलता है उसके एक फ्रेंट को हावर्ड में एड्मिशन मिल गया है वो और उसका एक फ्रेंट जिसका नाम बैरी होता है वो ये डिसकस करते हैं कि उन्हें बिजनिस करना चाहिए जिससे उनके ग्रेड इंप्रूव होंगे वो एक डिवाइस सेल करने वाले थे और उसी पर वो काम करने लगते हैं टबी उसके घर पर उसका एक दूसरा फ्रेंड आता है जोल के परेंड्स घर पर नहीं थे इसलिए वो अपनी गल्फरेंड के साथ लेकर आया था वो दोनों उपर गए और इंटिमेट होने लग गए उनकी आवाजें इन दोनों को बहुत डिस्टब करती है इसलिए वो घर से बाहर चले जाते है जोल के फादर ने जोल को मना किया था लेकिन फिर भी वो उनकी पोश्ट कार निकाल कर ड्राइब करने लगता है वो लड़कियों के सामने अपना इंप्रेशन जवान की कोशिश कर रहे थे सिगनल पर एक गाड़ी उनके साथ होती है और वो उस गाड़ी के साथ रेस भी लगाते है वो आज रात बहुत इंजॉय करते है अगले दिन जोल का फ्रेंड माइल्स उसे मिलने आता है वो कहता है अब तुमारा घर खा लिये और इस अपॉर्चुनिटी को तुम जाने नहीं दे सकते वो न्यूस पेपर में सर्विस प्रोवाइडर करने वाली लड़कियों को देख रहा था जोल इसमें थोड़ा भी इंट्रेस्टे नहीं दिखाता वो डर रहा था लेकिन माइल्स ने डारेक्टली कॉल कर दिया और उसने उन्हें रात में आट बजे घर पर बुला लिया जोल उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है जोल ने फिर से उस नमबर पर कॉल किया लेकिन सिर्फ मैसेज जा रहा था उसने मैसेज करतो दिया लेकिन रात के ठीक 8 बजे उसकी डोर बेल बचती है उसने दरबाजा खोला तो ये गे सर्विस प्रोवाइट करने वाली थी जोल गुस्से मैं अपने फ्रेंड को कॉल करता है लेकिन वो नहीं आता वो आदमी कहता है मैं इतनी दूर से आया तो तुम्हें सर्विस के लिए प्रोवाइट करना ही पड़ेगा जोल के पेरेंट्स उसे जो भी पैसे दे कर गए थी ये सारे पैसे उसे गे को देने पड़ते है ज़्यादे टाइम ये आदमी उसे एक नंबर दे कर जाता है और कहता है तुम्हें इसकी जरूरत है रात तो जोल को गल्फेंड की नीड महसूस होती है जो नंबर उसे मिला था उस पर वो कॉल कर देता है इसके बाद हम देखते है लाना नाम की बंदी उसके पास सर्विस प्रोवाइट करने के लिए आती है फिर वो उसके साथ इंटीमेट हो जाता है अगली सुब़े जोल लाना से उसका चार्ज पूँचता है लाना कहती है 300 डॉलर लेकिन जोल के पास इतने पैसे नहीं थे वो लाना से कहता है मुझे बैंक में जाना पड़ेगा लाना कहती है मुझे जादा बेट करना अच्छा नहीं लगता जब वो वापस आता है लेकिन तब तक लाना जा चुकी थी जोल की मदर का एक एंटिक पीस वो अपने साथ लेकर गई थी जोल अब मुसीवत में पड़ जाता है इस पीस को वापस लाने के लिए उसे पैसों की जरूरत थी वो सारी प्रॉब्लम्स अपने फ्रेंड को बताता है वो लाना को ढूंडते हुए एक होटल में पहुँचते हैं जहां पर वो उसे नोटिस करता है वो होटल से बाहर आती और कहती है जल्दी से मुझे यहां से लेकर चलो लाना का मैनेजर उसका पीछा कर रहा था जोल कहता है पहले तुम मेरा एंटिक पीज बापस करो लाना उसे प्रॉमिस करती है कि जल्द से जल्द वो उसे बापस कर देगी तब तक बहां पर लाना के मैनेजर पहुँच गया था और वो अपनी गन निकाल लेता है जोल ये देखकर डर जाता और जल्दी से यहां से भागने की कोशिश करता है लेकिन मैनेजर उनका पीछा करने लग जाता है उससे पीछा छुडाने के लिए जोल बहुत फास्ट गाड़ी चलाता है और अपनी स्पीट की बज़े से वो उसे चकमा दे देता है इसके बाद वो लाना से पूचता है कि वो तुमारा पीछा क्यों कर रहा था लाना कहती है मैने हॉस्पीटल के बिल पे करने के लिए उससे पैसे लिए थे मैं उसके लिए काम करती हूँ लेकिन अब नहीं करना चाती वो उसे अच्छी तरह से ट्रीट नहीं करता था जोहल ने उसे राद बार अपने घर में रहने तो देता है लेकिन अगली सुपर उसे इसकूल जाना था तो वो उसे निकल जाने के लिए कहता है लाना इसके लिए unna कर देती है जोल अंदर आकर कहता है यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं चलेगा लाना उसका घर यूज करने के लिए उसे पे करने के लिए भी रेडी थी पर जोल उसके लिए मना कर देता है वो दोनों को घर से बाहर निकाल देता है तब ही लाना का मैनेजर ढूंटे ढूंटे बही पर आ जाता है लाना और मैनेजर में फाइट हो जाती है तब वो जल्दी से भाग कर फिर से जोल के गर के अंदर आ जाती है मैनेजर से बात करने के लिए जोल घर से बाहर आया मैनेजर उसे दमकी देता है कि तुम्हें इन सब चकर में नहीं पढ़ना चाहिए मैं तुम पर बहुत जादा भारी पढ़ सकता हूँ तुम हट भी हो सकते हो जोल कहता है मैं पुलिस को कॉल करूँगा लेकिन फिर भी मैनेजर उसे दमकी देकर वहाँ से चला जाता है लाना जोल से कहती है कुछ ही दिनों की बात है तुमारे पेरेंट्स के आने से पहले हम यहाँ से चले जाएंगे और मैं तुम्हें वो एंटिक पीस भी वापस कर दूँगी इसके बाद हम देखते हैं रात में लाना जोल के पास आती है और कहती है क्यों न हम एक ड्राइब पर चलें और वो ड्राइब पर जाते हैं लाना उसे एक बिजनिस प्रोपोसल देती है वो कहती है तुमारे फ्रेंट्स बहुत ही रिच है मेरा भी एक अच्छा नेटवर्क है अगर हम दोनों मिलकर काम करें तो बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं इसके बदले में थोड़े दिनों के लिए मैं तुमारी गल्फरेंट रहूंगी जोल इस पर कुछ भी नहीं बोलता वो उसे कहता है तुम ये काम क्यों कर रही हो लाना कहती है मेरे स्टेफ फादर मेरा फादा उठाना चाते थे तो इसी बज़े से मैं घर से भाग आई वो ये सब काम कर रही थी तो जोल उसे जज़ कर रहा था ये लाना को अच्छा नहीं लगता इसलिए वो माहसित चली जाती है ये हिल पर होते हैं अचानक से गाड़ी का कंट्रॉल बिगर जाता है और वो नीचे जाने लगती है नीचे पानी था जोल ने रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन फिर भी वो पानी में चली जाती है अब वो बहुत बड़ी परिशानी में और गुस्से में उसने उस लेडी की कॉलर भी पकड़ ली जिसकी वज़े से एक हफते के लिए उसे सस्पेंट कर दिया जाता है अब वो भी फिरी था और उसे पैसों की जरूरत थी तो डारेक्टली वो लाना के पास जाता है और उस बिजनेस को वो दोनों स्टार्ट कर देत हैं कस्टुमर को हैंडल करने का काम जोल का था इसलिए वो अपने फ्रेंड्स को लाना के पास लेकर आता है इनका बिजनेस इतना बढ़ चुका था कि घर में बहुत सारे लोग आने लग गये थे जोल की अच्छे कॉलिज में एड्मीशन हो जा इसलिए उसके फादर ने ए लेने वाले आदमी कोई उसके घर पर बेज दिया था जब वो घर पर आया तब ये सारी पार्टी देखता है जोल और वो शांती के लिए एक रूम में जाते हैं लेकिन बहां पर इतने सारे लोग थे तो हमेशा कोई नकोई उन्हें डिस्टप करता रहता था लाना भी उनक को कहना पड़ता है कि जो होगा देखा जाएगा वो ज्यादा इस बात के बारे में केर नहीं करता इंटर्विव खत्म हो जाने के बाद इंटर्विव नहीं रुखता है और वो पार्टी को एंजॉय कर रहा था लाना जोल के पास आती है जोल कहता ये सारी चीज बहुत ही आउट आफ कंट्रोल हो गई है लाना कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है हमने बहुत सारे पैसे बनाए है और तुमने प्रूप किया है कि तुम्हें एक अच्छा बिजनिस कर सकते हो लाना आज रात ट्रेन में जोल के साथ इंटीमेट होना चाहती थी इसलिए दोनों ट्रेन मे चले जाते हैं लोगों के जाने के बाद महीं पर वो इंटीमेट हो जाते हैं अब जोल के पास पैसे आ गये थे तो वो अगले सीन में अपने फादर की कार लेकर आता है वो घर पर बापस आया तो घर का सारा सामान गायब था उसे लगता है लाना नहीं है यह सब चोरी किया वो उसके घर पर कॉल करता है लेकिन लाना का मैनेजर बहाँ पर पहुँचा हुआ था एक्चुल में लाना के मैनेजर नहीं उससे बदला लेने के लिए उसका सारा सामान चोरी कर लिया था जोल बहुत ही मजबूर था क्योंकि आज ही उसके परेंट्स बापस आने वाले थे वो मैनेजर से रिक्वेस्ट करता है और मैनेजर सारा सामान लेकर बापस आ जाता है और जोल के पास जो भी पैसे होते हैं वो उसे मैनेजर को देने पड़ते हैं लाना के साथ उसने जो भी बिजनिस किया उसमें उसे कोई भी प्रॉफिट नहीं होता, उसने अपने सारे फ्रेंट्स की हेल्प ली और घर पहले जैसा बना दिया, उसे अपने पेरंट्स को एरपोर्ट पर पिक करना था, लेकिन इस बात को वो इग्नोर कर देता है, वो जब प्राउट था, कुछ टाइम बाद उसके फादर उसके पास आते हैं, और कहते हैं तुमारा इंटर्विव लेने वाला वो आदमी तुमारे पास आया था, तुमने मुझे कुछ बताया नहीं, जोल को लगता है उसके फादर को सब कुछ पता चल चुका है, लेकिन वो एकद लाइज में आपको चांसिस लेने पड़ते हैं, इसके बाद हम देखते हैं मुवी में कुछ टाइम बीच चुका था, जोल लाना से मिलता है, और पूछता है कि सारी चीजे सेट अप थी, क्या तुम मेरा यूज कर रही थी, लाना कहती है ऐसा कुछ भी नहीं था, वो डिन आपसे अगले वीडियो में